आखिर क्यों लक्ष्मन जी की वृत्यू की खबर सुनते ही माता सीता जोर-जोर से हसने लगी जब मेगनात ने लक्ष्मन जी पर शक्ती बार से प्रहार कर उन्हें मूर्चित किया तब वैदि सुशेन जी ने बताया कि लक्ष्मन जी का उपचार दोडागिरी परवत पर पाई जाने वाली संजीवनी बूती से ही संभव है लेकिन उसे भी सूर्योदय से पहली ही लाना होगा अन्यता लक्ष्मन जी की वृत्यू हो जाएगी जब ये खबर त्री जटा ने माता सीता को सुनाई तब माता सीता त्री जटा को देख हसने लगी यहाँ देख त्री जटा आश्चर्य में पर गई और बोली कि माते आप इस दुख की घड़ी में ऐसे कैसे हस सकती है तब माता सीता ने कहा कि इसमें भैभीत होने की क्या बात है। जब लक्षमन स्वयन तीनों लोकों के स्वामी की गोध में सर रखकर सो रहे हो तो कार उन्हें छू भी कैसे सकता है। और रही बात संजीवनी बूटी की तो सूर्य में इतना कहां साहस की वह हनुमान जी के लंका आने से पहले धल सके। कमेंट में सभी जैश्री राम जरू लिखें।